पाकिस्तान और इरान के बीच तनाव लगातार बढ़ता जा रहा है पहले इरान ने पाकिस्तान के बलुचिस्तान इलाके में आतंकियों के ठिकाने पर एरस्टाइक की थी वहीं अब पाकिस्तान ने इसका बदला लेते हुए इरान के दक्षणी सुदूर इलाके में हवाई हमला किया है इरानी मीडिया के मुताबिक सारावान शहर के आसपास कई धमाकों की आवाजे सुनाई दी है इसको लेकर इरानी अधिकारी ने नाम नजाहिर करने की शर्त पर इरान की सरकारी न्यूज अजेंसी आयार एने से कहा कि कई जगहों पर धमाकों की जानकारी मिली है वहीं मेहर न्यूज अजेंसी को एक सूत्र ने बताया कि इन धमाकों में कई लोग घायल हुए है इरान की स्टेट मीडिया ने पाकिस्तान द्वारा किये गए मिसाइल हमलों में तीन महिलाओं समेथ साथ लोगों की मौत की पुष्टी की है मरने वालों में चार बच्चे भी शामिल है कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में कहा गया है कि इरानी धर्ती पर बलोच विद्रोहियों के कैम्पो पर पाकिस्तान ने ये हमला किया है वहीं पाकिस्तान के विदेश मंत्राले ने इन हमलों की आधिकारिक पुष्टी कर दी है पाक विदेश मंत्राले का कहना है कि उसने ओपरेशन मर्गबर सर्माचर के तहट इरान के सिस्तान और बलुचिस्तान के भीतर आतंकी अड़ो पर हवाई हमले किये हैं इस हमले में कई आतंकी मारे गए हैं इन हवाई हमलों को लेकर पाकिस्तान के विदेश मंत्राले ने तर्ग दिया है कि उसने कई सालों से एरान में पाकिस्तानी मूल के आतंकियों के फलने फूलने को लेकर एरान के सामने चिंता जाहिर की थी इसके अलावा पाकिस्तान ने इसको लेकर कई डोजियर भी सबूतों के साथ उसे दिये थे लेकिन उन पर कोई गंभीर कारवाई नहीं की गई और ये आतंकी आम पाकिस्तानियों पर लगातार हमले कर रहे थे और पाकिस्तान को इरान के भीतर कई आतंकियों की लगातार बढ़ती गतिविधियों को लेकर पुखता खूफिया जानकारी मिली थी जिसको देखते हुए पाकिस्तान ने ये हवाई हमले किये है पाकिस्तान का कहना है कि वो अपने लोगों की सुरक्षा में आगे भी इस तरह के आपरेशन करता रहेगा वहीं दूसरी तरफ इरान ने बलुचिस्तान में जैश और अल्दी संगठन के आतंकियों पर हवाई हमले किये थे इरान ने इस से पहले जैश अल्दी पर आरोप लगाया था कि उसने दक्षिनी प्रांसिस्तान और बलिचिस्तान में पिछले महीने एक पुलिस टेशन को आग के हवाले कर दिया था और इस हमले में 11 पुलिस अधिकारियों की मौत हो गई थी बड़ी बात यह है कि इरान ने जिस आतंग की संगठन पर हमला किया था वो इरान और पाकिस्तान दोनों के बॉर्डर के भीतर ऑपरेट करता है जिसने इरान में हुए पिछले कई हमलों की जिम्मेदार इली है इरान दोरा पाकिस्तान पर किये गए सर्जिकल स्ट्राइक के बाद दोनों देशों के बीच बीच बीते कुछ दिनों से तनाव बढ़ता दिख रहा है स्थिती ऐसी हो गई है कि पाकिस्तान ने इरान से अपने राजदूत को वापस बुलाने तक का निर्णने ले लिया है पाकिस्तान की तरफ से जारी एक बयान में कहा गया है कि इरान द्वारा पाकिस्तान की संप्रभुता पर अकारण हमला अंतर राश्ट्री कानून और संयुक्त राश्ट के चार्टर के उद्देश्यों और सिध्धानतों का उलंगन है और आप पाकिस्तान द्वारा इरान में मिसाइल हमले से दुनिया के एक और कोने में युद्ध जैसे हालात बनते दिख रहे हैं